Hello students, let's see this question. Here we have in the figure, it is given that AB is equals to CD. हमें गिवन है कि ये जो AB है वो CD के इक्वल है and AD is equals to BC. ये जो AD है ये BC के इक्वल है, ठीक है। देन हमें प्रूफ करना है कि ये जो ट्राइंगल ADC फॉर्म हो रहा है, ये वाला ट्राइंगल, ये कॉन्ग्रुएंट होगा किसके, CBA के, ठीक है। इसके हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। तो हमारे पास दो साइड्स तो ऑलरेडी गिवन है इक्वल, है ना, तो हम लिख देते हैं हमारे पास है triangle ADC and triangle CBA। इसमें हमारे पास क्या है, AB हमें ऑलरेडी गिवन है CD के इक्वल है, ठीक है। और क्या है हमारे पास, दूसरा हमें गिवन है AD BC के इक्वल, AD जो है वो BC के इक्वल है। ये दोनों चीज़ें हमें गिवन है, ठीक है। अगर हम एक चीज़ देखेंगे AC और AC दोनों में क्या है, कॉमन साइड है ना, ये जो बेस है दोनों में कॉमन है ना, कॉमन, ये भी हमें गिवन था। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं हमें तीन साइड्स इक्वल मिल गई, तो हम क्या बोल सकते हैं, by triple S congruency rule दोनों ट्राइंगल्स क्या हो गए हमारे, कॉन्ग्रुएंट हो गए। हम बोल सकते हैं triangle ADC is congruent to triangle CBA और यही हमें प्रूफ करना था। कौन से क्राइटेरिया से हुआ, ट्रिपल एस, क्योंकि हमें तीन क्या मिल गई यहाँ पर, साइड्स मिल गई। I hope this is clear to you. Thank you.